एक जंगल में दो ईगल रहते थे। एक का नाम बाज था, दूसरे का नाम ईगल था। वो दोनों भाई थे। ईगल दूसरे का खाना छीन के खाता था, लेकिन बाज उसे अच्छा नहीं लगता था। और एक दिन उसने ईगल से पूछा, ईगल, मेरे बड़े भाई, तुम दूसरों का खाना छीन के क्यों खाते हो? दूसरों को परेशान क्यों करते हो? तकलीफ क्यों देते हो? ये बहुत अच्छी बात नहीं है, मैं तुम्हें पसंद नहीं करता। तो ईगल कहता है, यह अच्छी बात है, मुझे दूसरों को तकलीफ दे के मुझे अच्छा लगता है। एक दिन जब ईगल एक पेड़ में बैठा हुआ था, तभी उसे एक पेड़ मिला और उसने कहा कि क्या तुम मुझे मेरी मदद करोगे? तो ईगल ने मना कर दिया। हा हा हा, मेरी मदद कैसे करूँ, भोंदू पेड़। ए। तभी पेड़ को बहुत रोना आया। एक दिन ईगल ने एक नन्ही चिड़िया को मार दिया। मारने की वजह से सभी चिड़िया और पंछी लोग तोते राजा को शिकायत करने के लिए चले गए। सभी चिड़िया की बात सुन के तोते राजा ने बोला कि ईगल को मार दो। तभी ईगल का छोटा भाई बाज वहाँ आ गया और तोते राजा को बोला कि प्लीज़ आप उसे मत मारिए, वो मेरा बड़ा भाई है। अगर आप उसे मार डालोगे तो मैं अकेला रह जाऊंगा, मैं किसके साथ खाऊंगा, किसके साथ रहूंगा, और आप लोगों को मारना है मुझे मार दीजिए। इसके बाद सभी पंछी मिलके बाज को मार देते हैं। तभी ईगल अकेला पड़ जाता है, अकेला खाता है, अकेला रहता है। और तभी वो समझ गया किसी को मारने के बाद कितना तकलीफ होता है। तभी वो सुधर गया और दूसरे पंछी को मारना छोड़ दिया।
इस कहानी से हमें सीख मिलता है कि हमें किसी को कभी भी कोई तकलीफ नहीं देना चाहिए।